नमस्कार दोस्तों, बीज इन gujarati चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज हम एक ऐसे टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो पिछले दो साल, दो तीन सालों से चर्चे में था। आ, हम आए दिन हम कभी-कभी देखते हैं DD national, DD news, DD sport, ऐसी गवर्नमेंट की कितनी सारी चैनल है। उसमें से दो चैनल ऐसी है, RSTV और LSTV, यानी कि राज्यसभा टीवी और लोकसभा टीवी, और दोनों एक मार्च से मर्ज हो गई है। और राज्यसभा के अध्यक्ष एम वेंकैया नायडू और लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला जी ने ये ऑफिशियल अनाउंस कर दिया था। हालांकि उसके पीछे कई कारण है जो आगे मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। तो उसके सीईओ है दो हज़ार, सॉरी, उन्नीस सौ अट्ठासी के, उन्नीस सौ अट्ठासी के बैच के retired IAS officer Ravi Kapoor, और उसका नाम बदलकर sandesh TV हो गया है और उसके सीईओ बनने वाले हैं retired IAS officer Ravi Kapoor. और 2006 में सोमनाथ चटर्जी, हालांकि उस समय के, अ, लोकसभा के स्पीकर थे, यानी कि अध्यक्ष थे, उसने LSTV यानी कि लोकसभा टीवी का टीवी चैनल बनाने का ऑफिशियल अनाउंस किया था। और उस समय से 2006 से लेकर, अ, पहली मार्च तक वो, अ, लोकसभा टीवी बनकर उसने कई सारी न्यूज़ की। और 2011 में RSTV यानी कि राज्यसभा टीवी का गठन हुआ था और उस चैनल बनाया गया। अब इस sandesh TV बना, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा टीवी को दोनों को मर्ज कर दिया, और उसके बाद जो संसद टीवी बनने वाला है, और संसद टीवी में क्या दिखाया जाएगा, तो कि मान लो आप कोई सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो तो उसमें सिविल सर्विस के अधिकृत बनकर वहाँ पर करंट अफेयर दिखाया जाएगा, वहाँ पर फाइनेंशियल नाणा और फाइनेंशियल सिचुएशन को दिखाया जाएगा। फिर कई सारे ऐसे, हालांकि जो राज्यसभा और लोकसभा में जो बनाव बनते हैं, जो घटना बनती है, उसका विवरण कई सारी इंटरनेशनल कम्युनिटी यानी कि वर्चुअल रियलिटी से वहाँ पर दिखाया जाएगा। और ऐसे कई सारे कार्यक्रम हैं जो दिखाया जाएगा। तो इस मर्ज करने की बात क्या है, उससे पहले हम देखें ये इसकी करंट लोकेशन क्या है। तो LSTV Delhi Mahadev road पर स्थित है और RSTV वहाँ पर तालकटोरा का विस्तार है, वहाँ पर स्थित है। और दोनों को मर्ज करने की बात क्यों है, तो कि RSTV का जो मुख्यालय है जो तालकटोरा में उपस्थित है, तो वहाँ पर सालाना एक साल का रेंट तीस करोड़ था और इस चैनल की इनकम तो इतनी थी नहीं कि जो सालाना तीस करोड़ का रेंट चुका पाए, वो सरकार के पास ले लेने था। और इससे एडिशनल बर्डन यानी कि एडिशनल बर्डन क्रिएट होता है। और संसद टीवी और LSTV दोनों का सालाना रेंट बहुत सारा बढ़ता था और उसके कारण उसने मर्ज करने की बात की। हालांकि ऐसी सिचुएशन इस तरह से आई, मान लो कि कोई आज तक या फिर एबीपी न्यूज़ है या फिर कोई आर भारत यानी कि रिपब्लिक भारत जैसी चैनल है, उसमें कई सारी ऐड दिखाई जाती है, प्राइवेट होती है या फिर कुछ सरकारी होती है, जो फिर उसे सरकार कहती है कि ये ऐड को दिखाओ। मान लो कि प्राइवेट ऐड रहती है तो वो कोई फ्री में तो दिखाने वाला नहीं है, क्योंकि वो तो उसका मेन बिजनेस है। तो उस ऐड से वहाँ से पैसा क्रिएट होता है और उस पैसे का वो चैनल में कई सारे बदलाव कर सकते हैं। और यहाँ पर एल एस टी और RSTV के पास कुछ फाइनेंशियल ऐसी कोई सिचुएशन नहीं थी कि जो कुछ कर सके। और उसके बाद वहाँ पर कोई ऐड नहीं आती है, नो एड्स, यानी कि नाणे की भीड़ हो गई थी, यानी कि नाणे की कटौकटी आ गई थी। नो एड्स यानी कि वहाँ पर कोई ऐड नहीं दिखाई जाती, वहाँ पर कोई ऐसे कुछ दिखाया नहीं जाता कि वहाँ पर कुछ सोशल वायलेंस हो सके, यानी कि मानसिक मानसिक हिंसा हो सके, ऐसा कुछ दिखाया नहीं जाता। और सरकारी ऐड आती है, मान लो कि प्रधानमंत्री कोई योजना कर रहे हैं, प्रधानमंत्री मन की बात कब कहने वाले हैं, या फिर शौचालय के कोई कोई बात हो, कुछ सरकारी कार्यक्रम है, मोदी कहाँ जाने वाले हैं, क्या करने वाले हैं, ऐसा कुछ दिखाया जाएगा तो वो सब फ्री में दिखाया जाता है, वहाँ पर सरकारी ऐड बन जाती है। अब मान लो कि वो कार्य कैसे करेंगे, यानी कि कैसे किस तरह से काम करने वाले हैं, तो आपको बता दूं कि sandesh TV sandesh TV जो मर्ज हो गया है, राज्यसभा और लोकसभा टीवी को जो मर्ज कर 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 दिया गया है। मान लो कि लोकसभा में एक साथ कार्यक्रम होगा या फिर राज्यसभा में, दोनों को एक साथ कार्यक्रम होगा, तो फिर कैसी सिचुएशन आएगी। दोनों चैनल तो मर्ज ही है, लेकिन sandesh TV नंबर वन और sandesh TV नंबर टू ऐसे दो चैनल बनाए गए हैं। उसका मुख्यालय एक होगा, लेकिन वहाँ पर दोनों जगह पर कार्यक्रम अलग-अलग दिखाए जाएंगे। अब sandesh TV वन पर लोकसभा या sandesh TV टू पर राज्यसभा, इस तरह से वहाँ पर उसको मर्ज करी मर्ज कर दिया गया है। अब दोनों को दोनों जगह पर एक साथ कार्यक्रम हो गए तो एक चैनल में दो कार्यक्रम तो दिखा नहीं सकते, इसलिए ऐसा किया गया है। और उसके ceo है Ravi kapur, यानी कि रिटायर्ड IAS officer Ravi kapur उसका हैंडलिंग करने वाले हैं। अब बात ये आती है, दोनों को मर्ज कर दिया है तो एम्प्लॉयमेंट का क्या होगा। तो आपको बताकर आपको बताकर हैरानी होगी कि जो प्रोग्रामिंग इन इंडिया, यानी कि जो इस चैनल में कार्य करते थे वहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट किए गए कर्मचारी, यानी कि कि आपको दो साल काम करना है, आपको तीन साल काम करना है, या फिर आपको जब तक मैं ना कहूँ तब तक आपको वहाँ पर काम करना है, ऐसे कर्मचारी, यानी कि वहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट बेस, वहाँ उसको बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट बेस बोलते हैं। तो उस कॉन्ट्रैक्ट बेस किए गए कर्मचारी को वहाँ से वरी किया जाएगा, यहाँ से या फिर वहाँ से उसको छुट्टी मिल जाएगी, वहाँ पर उसको जाना नहीं है, क्योंकि वो प्रायतः सरकारी नौकरी तो है नहीं, कॉन्ट्रैक्ट बेस पर साइन किया गया हुआ नौकरी है, इसलिए वहाँ से उसको छुट्टी कर दी जाएगी। तो यहाँ पर बेरोज़गारी भी क्रिएट होगी। लेकिन संसद टीवी एक ऐसी चैनल है जहाँ पर सिर्फ गवर्नमेंट ही फंड करती है, वहाँ पर कोई एड के लिए कुछ पैसा नहीं आता, कुछ हम लोग देने नहीं जाते, तो इसलिए वहाँ पर थोड़ी फाइनेंशियल कटौती होती है, उसके कारण ये सब किया गया है। तो आशा करता हूँ आपको इस जानकारी में जो बोला उस आपको समझ पाया होगा और आपको यह जानकारी मिलकर बहुत अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।